तो हलो दोस्तो आज का वीडियो काफी important है आप लोगों के लिए जो भी यहाँ पे आधार authentication के लिए जो परिशान है जिनका blog हो चुका है तीन बार apply करने के बाद अब उनको chance नहीं मिला है वो student परिशान है जैसा कि पिछले वीडियो में मैं बता रहा था कि यहाँ पे आप ल लोगों का official announcement हो चुगा है कि आप लोगों को तीन चांस और मिलेंगे दोस्तो यहाँ पे क्या है नीज आप लोगों को सुरूज लेकर last तक यहाँ पर दिखाऊंगा दोस्तो आप लोगों को सुरूज लेकर last तक वीडियो पूरा देखना है जो चैनल पर नहीं कर्प्रिया चैनल को सबस्क्राइब कर लें क्योंकि आप लोगों को UB Scholarship की लेरेटिब information सबसे पहले यहाँ पे मिलती रहेगी तो दोस्तों यहाँ पे news क्या है उसको मैं दिखाऊंगा यह news जो है समाज कल्यार से official हुई है और समाज Chrome browser पे Google पे सर्च करना है website सरकारी.co यह website जब आप लोग सर्च करो पर फास प्रोजीस पे आप लोगो को दिखाई देगा यहाँ पे यहाँ पे आप लोगो को क्लिक करने एक बाद UB Scholarship Online 2021 पे क्लिक करना है जैसी दोस्तों आप लोगो क्लिक करोगे सो यहाँ पे information जो निकलेगी आप लोगों को रोज करोज परवाइड होती है और यहाँ पे जो भी नई information पबलिक होती है वो आप लोगों को बताई जाती है अब बढ़ता हूँ जो news है दोस्तों आधार authentication का आप लोगो ने तीन बार अप लोगो चुका है यह दोस्तों आज की news है और यह news समाच कल्यार से पबलिक होई है दोस्तों news यह रही जैसा कि आप लोग यहाँ पे दिखा दूँ यह देख सकते हो राकेश कुमार सचान अनू सचिव उत्तर प्रदेश शाशन सेवा में निदेशक समाच कल्यार विवाग उत्तर प्रदेश लखनव समाच कल्यार विवाग अन्वाग थिरी और विसह है बित्ती बर्ष में 2020-21 में पूर्ध दसम कच्छा नौ या दस एवं दसमोतर छातवर्ती इवं प्रतिपूर्ती के ओनलाइन आवेदन पत्रों में आदार प्रमाड़ी करतेतु निर्धारित तीन बार से अधिक सुबदा प्रदाहन किये जाने के संबन्द में जो यहाँ पे तीन बार सुबदा ले चुके हैं उनका यहाँ पे जो विलोग हो चुका है प्रतिपूर्ती के ओनलाइन आवेदन पत्रों में आधार प्रमाड़ी करतेतु निर्धारित तीन बार से अधिक सुबदा प्रदान किये जाने के संबन्द में प्रस्ताव उपलब्द कराए गया है दूसरा उप्सन इस संबन्द में मुझे यह कहने का निदेश हुआ है कि बित्ती वर्ष 2020 में पूर्व दसमकच्छा नौवा दस एवं दसमोतर छात्वती एवं सुल्कपति पूर्ती के ओनलाइन आवेदन पत्रों में आधार प्रमाड़ी करतेतु पूर्व से निर्धारित तीन अवसरों की सुबधा प्रवधान सुबधा छात्रों को प्रवधान की जाती है करपिया उप्रुक्त अनुशार और विश्यक करवाई करने का खष्ट करें सो दोस्तों यहाँ पर जैसा कि आप लोग देख सकते हो यह उत्तर प्रदेश लखनव से इंफॉर्मेशन है और यहाँ पर राकेश कुमार सचान अनुशाच्यू है और यहाँ पर जो है समाज का लियार से इंफॉर्मेशन है जैसा कि आप लोगों को यहाँ पर बता दूँ यहाँ पर जैसा कि कच्छा 9 और 10 एवं 10 मुत्तर शात्रवती जो यहाँ पर 10 मुत्तर में कौन कौन आते हैं 11 बारे पोस् आधार प्रमारी करा थे तू पूर्मेन दिदार तीन अवसरों के अत्रिक्त यहाँ पर जो तीन अवसरों को मिल लए थे अत्रिक्त तीन अन अवसरों की सुबधा प्रदान करने की दी जाती है आप लोगों को यहाँ जैसा कि सुबधा जो है चात्रों को प्रदान की जाती है तीन अन्छांस और मिलेंगे क्यों कि आपका तीन बाहिफों सो ब्लाउक हो चुगा है लेकिन आप अप लोगों को अब जो तीन चांस मिलेंगे ना उनको आप लोगोंको बहुत सही से अपना अधारा अधंटी के ओर ना तब अप लोगों कर लिए गाँगी लेकिन आप तीन जो अपलाई करोगे उसमें आप लोगं को देखने लिए कि कौन सा मेरा मोबाईल नंबर कैसे इसको सॉल्व करूं मैं तो स्कॉलर से फॉर्म ही नहीं बर पाऊंगा तो उनको आज जो है ऑफीसियल हो चुका है तो उनको कोई दिक्कत घफराने की जरूरत नहीं है और इसमें सब कुछ बता दिया है और उनको जो है छैसांस मिलेंगे जो भी स्टूरेंट ब्लॉक हो जो है तीन बार अप्लाई ब्लॉक हो चुका है उसको और आप लोग अप्लाई करिए ट्राइ करिए आपका यहां पे तीन अफसर और मिल जाएंगे ठीक है तो आप लोग जो है बैरिफाई कर सकते हो अपना अधार आथर्टिक से ना योप आप लोग को समझ में आ चुका ह मिलते हैं आप लोग को समझ में आ चुका हों मिलते हैं ना इस वीडियो में थेंक्यू बाइबाइबाइबाइबडाई